नमस्कार दोस्तों, देखिए अभी मैं बापू सभागार में हूं और 17 तारीख को एक महासम्मेलन होने वाला है, या फिर यूं कहें सम्मेलन होने वाला है, brahman Swabhiman Sammelan होने वाला है। आप देख सकते हैं कि तमाम उस संस्था के लोग आए हुए हैं। इनसे मैं जानने की कोशिश करता हूं कि आखिर 17 तारीख को कितना विशाल सम्मेलन होने वाला है। आइए एक एक लोग से जानते हैं। हमारे साथ अध्यक्ष भी हैं और जो संयोजक है, ये सारे लोग यहाँ पे एकजुट हैं। सर, क्या कहिएगा, 17 तारीख को सम्मेलन करवाने वाले हैं, ब्राह्मण महासम्मेलन करवा रहे हैं, तो क्या कहिएगा सर, किस प्रकार से इसको आगे और कैसे ब्राह्मण लोग यहाँ पे आ सकते हैं और क्या रणनीति रहेगी आपकी?
सत्य सनातन हिंदुत्व के रक्षार्थ हेतु पहली बार कौटिल्य के इस धरती पर ब्राह्मणों का महासमागम होने जा रहा है। हम लोगों का ये जो कार्यक्रम है पूर्णतः संगठन का कार्यक्रम है और संगठनात्मक स्वरूप पूरे बिहार में प्रदान करने के लिए उसमें शाहाबाद, सारण, मिथिलांचल, कोसी क्षेत्र जितना भी है सबका समागम होगा एक साथ। समस्त जगह के ब्राह्मण स्वतः स्फूर्त पहुंच करके कौटिल्य के इस धरती पर इतिहास रचने जा रहे हैं।
अच्छा, क्या जरूरत आ पड़ी इस सम्मेलन की, मतलब वो भी इतने बड़े लेवल पे जो कि बिहार से, पूरे बिहार से आप ब्राह्मणों को आमंत्रित कर रहे हैं, इसकी क्या जरूरत आ पड़ी सर?
कभी-कभी अपनी जीवंतता को दर्शाने के लिए आदमी को आगे की ओर बढ़ना पड़ता है। जो स्थिति वर्तमान में हम लोगों के बिहार में पड़ा है यहाँ पर कि अपने आप को कोई भी पॉलिटिकल पार्टी भी स्थापित करने के लिए दो काम कर रही है, या तो कभी धर्म पे आघात कर रही है और नहीं तो उससे भी ज्यादा अगर उसको अपने आप को मजबूती से साबित करना, स्थापित करना हो तो वो ब्राह्मणों को गाली देती है। इसके लिए हम लोगों ने अपने बैनर में ये मैसेज भी दिया है कि हम लोगों को किसी से बैर नहीं है, लेकिन कोई भी दुर्भावनाओं से ग्रसित स्टेटमेंट हम लोगों के समाज के प्रति बार-बार बोलना ये अशोभनीय है, जो कि अब कतई बर्दाश्त नहीं होगा, चाहे वो राजनीतिक रूप से हो या सामाजिक रूप से हो।
जी, आपके पास फिर मैं लौटूंगा सर। सर, आप क्या कहिएगा कि आ, आ, क्यों मतलब इस तरह का सम्मेलन का, जैसे हर कास्ट में देख रहे हैं कि अलग अलग लोग अपना अपना सम्मेलन अपने अपनी जाति की दिखाते हैं, तो इसकी जरूरत ही क्यों पड़ती है, क्या कहिएगा दर्शकों?
ब्राह्मणों को एकजुट होने की जरूरत इसलिए है कि इस देश को विकसित करना है। ब्राह्मणों ने सदैव से मार्गदर्शन किया है, कोई भी सत्ता रहा हो ब्राह्मण के बिना मार्गदर्शन का नहीं चला है। लेकिन अभी क्या हो रहा है, एक षड्यंत्र के तहत, एक साजिश के तहत सभी राजनीतिक दल ब्राह्मणों को ही टारगेट करते हैं और इससे ब्राह्मण का ही नहीं पूरे भारतवर्ष का विनाश हो रहा है। सब लोग जो शासन चला रहे हैं, हमारे शंकराचार्य जो हैं चारों पीठ के, उन लोगों के द्वारा भी कहा जा रहा है लगातार कि कोई भी राजनीतिक दल ऐसा है ही नहीं जो न्याय कर पा रहा है सनातन के साथ, हिंदुत्व के साथ। तो निश्चित रूप से यह समय आ गया है कि अब ब्राह्मणों को एकजुट होकर देश बचाने के लिए आगे आना पड़ेगा और इसलिए हम लोग यह एकजुटता करने जा रहे हैं।
अच्छा, इसमें आ, सिर्फ ये जो सम्मेलन होने वाला है, इसमें सिर्फ ब्राह्मण ही आ सकते हैं या फिर आप लोगों ने कोई और भी क्राइटेरिया रखा है?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसा ये इसलिए हम लोग किए हैं क्योंकि हमारे जो इस कार्यक्रम का नाम है brahman Swabhiman Sammelan, तो इसमें ऐसे ही पता चल रहा है कि ये सिर्फ ब्राह्मणों का कार्यक्रम है और किसी मतलब किसी भी समुदाय, किसी भी पंथ, किसी भी मजहब के लोग का आना यहाँ पे अनिवार्य नहीं है।
हम लोगों का जो काम है वो मैसेज ये देना है कि एक तो हो गया कि संगठनात्मक स्वरूप प्रदान करना पूरे अड़तीसों जिला में, हमारे जो कार्यकर्ता बंधु, हमारे जो समाज के लोग वहां पहुंचेंगे, ये चैनलाइज सिस्टम के माध्यम से पं-, पूरे पंचायत तक, प्रखंड से लेकर पंचायत तक ये मैसेज हम लोग अपने समाज के माध्यम से जो कार्यकर्ता बंधु यहाँ पे जुटेंगे उनके द्वारा भिजवाया जाएगा। और उसके बाद ही हम लोग आज से नहीं पूर्व में भी, चाहे साउथ हो चाहे ईस्ट हो, कहीं पे भी ब्राह्मणों का कुछ रहा हो चाहे नहीं रहा हो, लेकिन अगर सत्ता में परिवर्तन लाने की बात भी आती है तो जब नेटवर्किंग सिस्टम नहीं था तो भी ब्राह्मणों का एक चैनलाइज सिस्टम ऐसा रहता था कि पूरे हिंदुस्तान का सत्ता पलट करने में का, आपका कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक का ब्राह्मण एक साथ एक मुश्त एक जगह एक प्लेटफॉर्म पर आ जाता था।
अच्छा, इसमें कोई पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा तो नहीं है या फिर मतलब एक ब्राह्मण को एकजुट करने की कोशिश है या फिर कुछ ऐसा कि आगे कुछ पॉलिटिकल कुछ ऐसा?
जी नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। पॉलिटिकल से हमारा कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ब्राह्मणों की आर्थिक राजनीतिक व्यवस्था जो है बहुत बिगड़ चुकी है। इस वजह से हम लोग ये कार्यक्रम करने जा रहे हैं। इसका किसी भी राजनीतिक से कोई लेना देना नहीं है।
17 तारीख को जो आप सम्मेलन कराने वाले हैं, क्या लगता है कि मतलब कितना भीड़ जुटा पाएंगे? लोग तो ये भी कहते हैं कि ब्राह्मण जो है वो कहीं ना कहीं कमते जा रहे हैं, लोग मतलब कि आने के लिए इच्छुक नहीं होते हैं, तो क्या लगता है कितना लोग आ जाएंगे यहाँ?
पहले बात तो ये आम धारणा जो लोगों के बीच में बन बैठी है कि ब्राह्मणों की संख्या कम है, तक हम पूर्व में भी बताते हैं और आज तो संख्या बल आपके मैंडेट के माध्यम से पहुंच भी गया है लोगों के पास कि बिहार नहीं भारत में single largest caste of this India, Bharat का सिंगल लार्जेस्ट कास्ट ब्राह्मण है और बिहार में दूसरे नंबर पे संख्या जिसकी थी सिंगल लार्जेस्ट कास्ट में मैं बताया भारत में, और दूसरे नंबर पे बिहार में ब्राह्मणों की संख्या है।
तो लेकिन इसका मतलब है कि लोग आएंगे, लोग जुटेंगे,
तो बिल्कुल जुटेंगे, खचाखच जुट रहे हैं। उस दिन अगर पटना पट नहीं गया ब्राह्मणवाद के नारों से, है ना, कहा जाता है कि जब जब ब्राह्मण बोला है राज सिंहासन डोला है, निश्चित डोलेगा। और यहाँ से जो निकलेगी आवाज, सत्ता के आसीन जो भी लोग हैं वो भी समझ जाएंगे कि कुछ न कुछ तो नया बदलाव आने वाला है आने वाले समय में।
मतलब गूंजने वाला है 17 तारीख को।
गूंजेगा, गूंजेगा, हम बोले, हमारा समाज बोले और गूंजे ना, ऐसा नहीं होता है।
तो जो अभी कैमरे के माध्यम से जो देख रहे हैं ब्राह्मण है, वो कहीं दूर से हैं और उनको आमंत्रण किसी भी कारणवश नहीं अगर जा पाया हो तो उनको वीडियो के माध्यम से आमंत्रित कैसे करेंगे?
सभी विप्र बंधुओं से मेरा ये नम्र निवेदन है, इस कैमरे के माध्यम से, आपके माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, कि वो 17 दिसंबर को पटना के बापू सभागार में आपका कार्यक्रम है, जरूर से जरूर पहुंचे। अगर अन्यथा किसी कारणवश अगर आप नहीं भी पहुंच सकते हैं तो अपना आशीर्वाद, अपना साथ जरूर जहां है वहीं से दें और कोशिश करें कि स्वतः स्फूर्त पहुंच करके कौटिल्य के इस धरती पर एक नया इतिहास रच दें। भीड़ वाला भीड़ वाला भीड़ नहीं, स्वतः स्फूर्त पहुंच करके इतिहास रच दें। अपने सभी अभिभावकगण और भाई बंधुओं के साथ, अपने बहन के साथ हम ये चाहेंगे जोरदार से नारा लगाएं, जय जय परशुराम।
जय जय परशुराम, भारत माता की जय। आप बहुत बहुत धन्यवाद सर।